नमस्कार, खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से।
भोपाल, मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के पहले मतदाता सूची से अपात्रों के नाम हटाने और पात्रों के सम्मिलित करने के लिए निर्वाचन आयोग अगस्त में विशेष अभियान चलाएगा। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि 2 अगस्त से 31 अगस्त तक मतदाता सूची में नए नाम जोड़ने, वोटर लिस्ट में संशोधन, मृत मतदाता और दोहरी प्रविष्टि वाले मतदाताओं के नाम हटाने के लिए आवेदन लिए जाएंगे। इसके साथ ही जो नागरिक 1 अक्टूबर 2023 की तारीख पर 18 साल की उम्र पूरी कर रहे हैं, उनका नाम मतदाता सूची में जोड़ने के लिए अग्रिम रूप से आवेदन लिए जाएंगे। 2 अगस्त से 31 अगस्त तक समस्त बीएलओ अपने अपने मतदान केंद्रों पर उपस्थित रहेंगे। उन्होंने बताया कि 31 अगस्त तक प्राप्त हुए आवेदनों का निराकरण 22 सितंबर 2023 तक किया जाएगा। वहीं 4 अक्टूबर को मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन होगा। 1 जुलाई और 1 अक्टूबर 2023 को 18 साल की उम्र पूरी करने वाले नागरिक मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के पात्र होंगे। उन्होंने बताया कि इस बार सेक्टर ऑफिसर से मतदाता सूची का वाचन करा रहे हैं। एक सेक्टर ऑफिसर के पास 10 बूथों का जिम्मा रहता है, ऐसे वहां लोगों को परेशानी न आए। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारियों ने बताया कि 12, 13 और 19 और 20 अगस्त को लगाए विशेष शिविर लगाए जाएंगे।
सर, कुछ इस बार नवाचार कर रहे हैं आप?
नहीं, जो अभी एसएसआर होगा 2 अगस्त को जो मतदाता सूची है उसका प्रारंभिक प्रकाशन होगा और 2 अगस्त से 31 अगस्त तक जितने मतदान केंद्र हैं हमारे राज्य में, 64,100 मतदान केंद्र हैं, इन सभी मतदान केंद्रों पे बीएलओ लगातार उपस्थित रहेंगे। और इस अवधि में कोई भी व्यक्ति जो अपना नाम जुड़वाना चाहता है या नाम में कोई चेंज कराना चाहता है या यदि किसी की मृत्यु हो गई है और उसका नाम हटाया जाना है, तो तमाम तरह की कार्रवाइयों के लिए बीएलओ मतदान केंद्र पर उपलब्ध होंगे और बीएलओ के माध्यम से ये काम कराया जा सकता है। इस अवधि में पहले से अभी तक बीएलओ जो मतदाता सूची होती है उस गांव की, उस मतदान केंद्र की, वो पढ़ते हैं एक सार्वजनिक स्थान पे, ताकि लोगों को पता चल सके कि मतदाता सूची में उनका नाम है या नहीं। यदि कोई ऐसा नाम है जिनकी मृत्यु हो गई है और वो नाम मतदाता सूची में है तो लोग बताते हैं कि इनकी मृत्यु हो गई है या ये गांव छोड़कर चले गए हैं, तो उनका नाम हटाया जाता है। इस बार हम लोग प्रयास ये कर रहे हैं कि हमारे एक सेक्टर ऑफिसर होते हैं, हर 10 मतदान केंद्रों पे एक सेक्टर ऑफिसर की नियुक्ति होती है, जिसका काम ये होता है कि वो उसके क्षेत्र में आने वाले मतदान केंद्रों का भ्रमण करे, मतदान केंद्रों की भौतिक स्थिति देखे, उस क्षेत्र में कोई समस्या तो नहीं है इसकी जानकारी प्राप्त करे और उसकी रिपोर्ट दे। तो इस बार हम लोग ये जो मतदाता सूची का वाचन है ये सेक्टर ऑफिसर के माध्यम से करा रहे हैं। इसके पीछे सोच ये है कि वो एक न्यूट्रल आदमी है, और एक वरिष्ठ अधिकारी है, तो बीएलओ की उपस्थिति में मतदान केंद्र पे गांव के ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की उपस्थिति में मतदाता सूची का वाचन उसके द्वारा किया जाएगा। और यदि कोई ऐसा मतदाता मतदाता सूची के वाचन के दौरान मिलते हैं जिनका नाम नहीं है तो नाम जोड़ने की कार्रवाई, यदि उनकी मृत्यु हो गई है या वो गांव छोड़कर चले गए हैं तो उनके नाम हटाने की कार्रवाई, इस तरह की कार्रवाई की जाएगी। सेक्टर ऑफिसर के माध्यम से हम लोग एक काम और कर रहे हैं इस बार कि 5 जनवरी 2023 को जैसे पिछले साल की मतदाता सूची का प्रकाशन हुआ था, 5 जनवरी 23 से अभी तक, जैसे 2 अगस्त को ये होगा आपकी प्रारंभिक सूची का प्रकाशन, तो 5 जनवरी से अभी तक जो भी मतदाताओं के नाम मतदाता सूची से काटे गए हैं, जिनका भी नाम मतदाता सूची से हटाया गया है, उनका एक तरह से भौतिक सत्यापन जो सेक्टर ऑफिसर है, जो एक वरिष्ठ अधिकारी है, दूसरे विभाग का अधिकारी है, तो बीएलओ से वो लिस्ट लेकर के कि यदि किसी गांव में मान लीजिए उदाहरण के लिए 10 नाम हटाए गए हैं, जिनमें से नाम हटने के कारण होते हैं या तो मृत्यु के कारण नाम हटता है, या व्यक्ति चला जाता है उस स्थान को छोड़ के तो नाम हटता है, या डुप्लीकेट एंट्री होती है तो नाम हटता है। तो जिस किसी का भी जिस किसी कारण से नाम हटा है उसका एक तरह से सत्यापन करना कि सचमुच उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई है, सचमुच वो व्यक्ति गांव छोड़ के चले गए हैं, या सचमुच उस व्यक्ति का नाम उस गांव की मतदाता सूची में 2 बार था इसलिए एक जगह से हटा दिया गया है। तो कहने का मतलब यह है कि आयोग काफ़ी इस बात को गंभीरता से लेता है, खास करके नाम कटने की स्थिति को। तो नाम काटने में कोई दिक्कत नहीं है, यदि व्यक्ति जीवित नहीं है या वहाँ निवास नहीं करता तो नाम उसका हटना चाहिए, लेकिन ये सुनिश्चित करना कि किसी सही आदमी का नाम काट तो नहीं दिया गया है, ये सत्यापन भी हम लोग इस दौरान 2 अगस्त से 31 अगस्त के बीच में करेंगे कि कोई व्यक्ति गलती से किसी का नाम तो नहीं कट गया है। और आप सभी के माध्यम से मेरा आग्रह और अपील यही है कि हर वो व्यक्ति जो 18 साल का है, जिसका नाम मतदाता सूची में जुड़ना चाहिए और किन्हीं कारणों से अगर उनका नाम नहीं जुड़ा है तो वो ऑनलाइन भी अपना नाम जुड़वाने के लिए आवेदन कर सकते हैं, वेबसाइट के माध्यम से फॉर्म 6 भर सकते हैं, वोटर हेल्पलाइन ऐप के माध्यम से फॉर्म 6 भर सकते हैं, या अभी 2 अगस्त से 31 अगस्त के बीच में हर मतदान केंद्र पे बीएलओ उपलब्ध रहेंगे तो आप बीएलओ से संपर्क करके भी अपना आवेदन दे सकते हैं। कहने का आशय यह है कि यदि 18 वर्ष अधिक की आयु है तो हर व्यक्ति को अपना नाम मतदाता सूची में जुड़वाना चाहिए, ताकि इस वर्ष के अंत में जो विधानसभा के चुनाव होंगे और अगले साल लोकसभा के चुनाव होंगे उसमें अपने मताधिकार के अधिकार का वो व्यक्ति उपयोग कर सके। खास करके युवाओं से अपील है।
खबर Samay Jagat के लिए संवाददाता आदित्य सराठे की रिपोर्ट।
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.